Join our Telegram channel for free winning teams, free giveaways, exciting offers and last moment updates. Telegram channel joining link is in description box.
नमस्कार दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच में होने वाले ICC men's T twenty world cup के सुपर ट्वेल्व स्टेज के मैच नंबर एट के बारे में। यानी कि दोस्तों सेवन मैच तो इस सुपर ट्वेल्व के स्टेज में हो चुके हैं और बारह मैच आपको पता है पहले ग्रुप स्टेज के हुए थे, मतलब कि टोटल नाइनटीन मैच इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में खेले जा चुके हैं। और दोस्तों अगर आप इन सारे मैच का रिजल्ट मिलाओगे तो आप पाओगे कि भाई हमारे चैनल में हमने बहुत अच्छा प्रॉफिट करवाया, हर एक मेंबर का बहुत अच्छा प्रॉफिट करवाया है और अभी तक इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेस्ट प्रॉफिट करवाने वाला चैनल ऑलरेडी बन चुका है। और दोस्तों यार देखो, ये बात तो मैंने आपको ये वर्ल्ड कप स्टार्ट होने से पहले ही बोली थी कि यार इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जितने भी मैच होंगे हर एक मैच को हम अपने चैनल पर कवर करेंगे और जिस तरीके से हमने वर्ल्ड कप दो हज़ार इक्कीस में प्रॉफिट कमाया था वैसे ही इस वर्ल्ड कप के सीजन में भी मालामाल होने वाले हैं, बहुत अच्छा प्रॉफिट करवाने वाले हैं। और दोस्तों बात करूँ यार इस मैच की, तो अगर आपको यार इस मैच में भी प्रॉफिट कमाना है तो देखो यार आपको कुछ भी बड़ा काम नहीं करना, आपको बस इस वीडियो को ध्यान से देख लेना और पूरा देख लेना है, ताकि क्या होगा कि इस वीडियो में देखो मैं आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस मैच से रिलेटेड बताने वाला हूँ। फिर इस इन्फॉर्मेशन का यूज़ करके जब आज इस मैच में आप अपनी टीम बनाओगे तो एक बार वापस आप बहुत अच्छी टीम बनाओगे, बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाओगे, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखना और पूरा देखना ताकि आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन छूट ही नहीं जाए। साथ साथ दोस्तों देखो यार ये तो है मैच नंबर एट, अभी तक मेरे को लगता है कि ट्वेंटी फाइव मैच के समथिंग और बाकी पड़े हैं इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में। और जैसा कि मैंने आपको बोला हर एक मैच को हम अपने चैनल पर कवर करेंगे और जिस तरीके से हम प्रॉफिट कमाते आए हैं वैसे ही आगे भी प्रॉफिट कमाने वाले हैं। तो अगर भाई आपको भी हमारे साथ प्रॉफिट कमाना है तो देखो यार आपको कुछ भी नया काम नहीं करना, आपको वही काम करना है जो चार लाख से भी ज़्यादा लोग ऑलरेडी कर चुके हैं। क्या करना है वो देखो यार नीचे लाल वाला बटन आ रहा होगा सब्सक्राइब वाला, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो उस बटन को दबा के भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। साथ ही साथ उसके बगल में बेल आइकन आ रहा होगा उसे भी दबा के ऑन कर लेना। उससे क्या होगा कि जितनी भी अपडेट हो टीम्स में आप लोगों के लिए अपने यूट्यूब चैनल पर लेके आऊँगा वो, वो आप तक सही सलामत पहुँचते रहेंगे और जब तक आपके पास हमारी टीम पहुंचती रहेगी तब तक आपकी भी विनिंग होती रहेगी। लाखों लोगों ने दोस्तों हम पे भरोसा दिखाया है और पिछले कई सालों से मैं अपने चैनल पर एकदम फ्री में प्रॉफिट करवा रहा हूँ, तो आपका भी करवा दूंगा, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन यार उसके लिए आपको हमसे जुड़ना पड़ेगा, इसलिए बोल रहा हूँ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लेना। अब बात करते हैं दोस्तों देखो इस मैच की, तो यार सबसे पहले जनरल इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊं तो ये वाला जो मैच है ये छब्बीस तारीख को सुबह साढ़े नौ बजे स्टार्ट हो जाएगा और ये वाला जो मैच है दोस्तों वो एमसीजी स्टेडियम में खेला जाएगा मेलबर्न के अंदर। अब यार इस स्टेडियम की एक तरोताज़ा याद आपके दिमाग में होना चाहिए क्योंकि इंडिया पाकिस्तान का जो मैच था वो भी यहीं हुआ था। तो पिच और वेदर के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ, वैसे तो आपको पिच के बारे में थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, बाकी मैं आपको बता देता हूँ, चिंता नहीं है, ठीक है। सबसे पहले अगर दोस्तों मैं बात करूँ मौसम की, तो यार मौसम कुछ ऐसा है कि हाँ भाई बारिश आ सकती है, लेकिन एकदम लाइट रेन आएगी, बूंदाबांदी आएगी और मैच के दौरान आए वो भी जरूरी नहीं है, मैच से थोड़ा पहले आने के चांस हैं, है ना, और मैच के दौरान आएगी भी तो हल्की फुल्की आएगी, मतलब कि मैच में ज़्यादा इंटरप्शन नहीं डालेगी, तो इस बात की तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। लेकिन यार इस मौसम की वजह से पिच पे काफ़ी असर पड़ेगा क्योंकि एक तो यार धूप वाला मौसम हो और एक बारिश वाला मौसम हो तो पिच में काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। मैं आपको बताऊंगा, उससे पहले ये बात सुनो, पिच की अगर मैं बात करूँ तो देखो यार जनरल पिच रिपोर्ट अगर मैं बताऊँ इस पर्टिकुलर मैदान की तो बैलेंस पिच रहता है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दोस्तों फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा सपोर्ट मिलता है स्पिनर्स की तुलना में, ये बात भी ध्यान रखना, और बैट्समैन को भी ठीक ठाक सपोर्ट देखने को मिलता है, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। साथ साथ दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि बादलों वाला मौसम रहने वाला है, बारिश का मौसम रहने वाला है, इसलिए फास्ट बॉलर को अच्छी स्विंग यहाँ पर मिलने वाली है, ध्यान रखना। और अच्छा एक बार वापस पेसर्स को यहाँ पर सपोर्ट मिलेगा और बैट्समैन यहाँ पर अच्छा कर सकते हैं। बाकी जो स्पिनर है उनको थोड़ा कम सपोर्ट देखने को मिल सकता है। एवरेज स्कोर की दोस्तों मैं बात करूँ तो यार वन सिक्सटी के समथिंग रहती है, लेकिन अगर मान लो इस मैच में इंग्लैंड पहले बैटिंग करती है तो थोड़ा सा ज़्यादा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। और वही बात है यार, जो भी टीम टॉस जीतेगी वो यहाँ पर बॉलिंग करना चाहेगी क्योंकि मौसम ही कुछ ऐसा रहने वाला है। बाकी दोस्तों देखो यार, मैंने आपको अभी ये जो भी पिच रिपोर्ट बताई है ना, ये एक जनरल पिच रिपोर्ट है। इस मैच की जो फाइनल पिच रिपोर्ट होगी वो अपने पास टॉस के टाइम आएगी, जो कि मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। उसके बाद अपने को पता लग जाएगा कि भाई आखिरकार जो पिच है वो किस तरीके का बिहेव करेगा, वहां पर फास्ट बॉलर को असली में सपोर्ट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, स्पिनर को मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ठीक है, बैट्समैन को कितना मिलेगा, कौन से स्पिनर को कौन से फास्ट बॉलर को अपने को अपनी टीम में रखना है, वो सब क्लियर हो जाएगा, ठीक है। वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर टॉस के टाइम शेयर कर दूंगा। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, आगे इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस मैच से रिलेटेड बताने वाला हूँ, जैसे कि हम हेड टू हेड रिकॉर्ड भी देखेंगे, रिसेंट परफॉर्मेंस भी देखेंगे, ठीक है, टीम न्यूज़ देखेंगे, प्लेइंग इलेवन देखेंगे, प्लेइंग इलेवन के सारे रिकॉर्ड देखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के बारे में आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों एक चीज जो आपको आगे इस वीडियो में नहीं मिल सकती वो है यार इस मैच की फाइनल टीम। और फाइनल टीम क्यों नहीं मिल सकती? क्योंकि यार वो अभी तक बनी नहीं है। आपको पता है अभी तक इस मैच का टॉस तो हुआ नहीं है, और जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है। टॉस होने के बाद ही दोस्तों अपने पास फाइनल पिच रिपोर्ट भी आती है और फाइनल प्लेइंग इलेवन भी आती है। उसको देख के तो यार हम अपनी फाइनल टीम बनाएंगे। तो भाई अपनी जो भी फाइनल टीम होगी ना इस मैच की, जिससे मैं खुद भी खेलूंगा और जिससे अपनी पूरी Fantasy Support की फैमिली भी खेलती है, वो हमेशा की तरह टॉस के बाद मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा। तो जिस भी भाई ने अभी तक यार हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया ना भाई, जल्दी से जाओ और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करो। ज्वाइन कैसे करोगे? टेलीग्राम चैनल की दोस्तों जो ज्वाइनिंग लिंक है वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे रहा हूँ। उस लिंक पे क्लिक करोगे, एक दो सेकंड के अंदर एकदम फ्री में आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओगे। आपको पता है एक लाख से भी ज्यादा लोग वहां पर हमसे जुड़ रखे हैं और रेगुलरली हमारी फाइनल टीम्स और अपडेट्स का एकदम फ्री में फायदा उठा के बहुत अच्छी विनिंग कर रहे हैं। तो आपको भी जुड़ जाना है, आपको फाइनल टीम भी वहीं मिलेगी, फाइनल अपडेट भी वहीं मिलेगी और आपका जुड़ना जरूरी है, ठीक है। अभी जाकर जुड़ना चाहो अभी जाकर जुड़ जाओ, इस वीडियो को खत्म करने के बाद जुड़ना चाहो बाद में जुड़ सकते हो। लिंक आपको मैंने बता दिया नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अब बात करते हैं दोस्तों इन दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड और रिसेंट परफॉर्मेंस के बारे में। तो यार हेड टू हेड रिकॉर्ड तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि आज तक इन दोनों टीम्स के बीच में सक्सेसफुल टी ट्वेंटी इंटरनेशनल हुआ नहीं है। और वहीं अगर मैं बात करूँ रिसेंट परफॉर्मेंस की तो यार वो आपकी स्क्रीन के सामने, जो इंग्लैंड ने पिछले चार मैच खेले हैं, चारों के चारों मैच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में खेले हैं। स्टार्टिंग के जो तीन मैच हैं वो हुए थे ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट, तीन मैच की सीरीज थी जिनमें से दो मैच इन्होंने जीत लिए थे और एक मैच बारिश की वजह से रद्द हो गया था। और दोस्तों इस वर्ल्ड कप के सीजन में एक मैच इन्होंने खेला अफगानिस्तान के अगेंस्ट, वो जीत गया था। मतलब कि अभी काफी अच्छी फॉर्म में, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। वहीं अगर दोस्तों मैं बात करूँ आयरलैंड की, तो इन्होंने एक मैच इस सुपर ट्वेल्व के स्टेज में खेला श्रीलंका के अगेंस्ट, जो कि हार गए थे। और उससे पहले दोस्तों जो तीन मैच हैं वो खेले थे, मैंने आपको बताया ना ग्रुप स्टेज में, और उनमें जिम्बाब्वे के अगेंस्ट हारे थे, फिर स्कॉटलैंड और वेस्ट इंडीज को हराया था। लेकिन यार अगर मैं बात करूँ करंट फॉर्म की, क्योंकि देखो हेड टू हेड रिकॉर्ड तो है नहीं ना, ये आज तक इन दोनों टीम्स के बीच में कोई खेला नहीं गया। एक मैच खेला जरूर जा रहा था लेकिन वो भी बारिश की वजह से रद्द हो गया था। और अगर मैं बात करूँ परफॉर्मेंस की, तो यार इस मैच में डेफिनेटली इंग्लैंड का जो पलटा है वो थोड़ा भारी रहने वाला है। तो ये तो बात हो गई है दोस्तों इन दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस और हेड टू हेड रिकॉर्ड की। अब दोस्तों वीडियो में आगे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं जिसका नाम है विजन इलेवन। इसके बारे में यार दोस्तों आपने जरूर सुना होगा, क्योंकि विजन इलेवन एक ऐसा एप्लीकेशन है जहां पर जीतना काफी ज्यादा आसान है। और इस बात का अंदाजा आप मेरा वॉलेट बैलेंस देख के लगा सकते हो। विजन इलेवन पे दोस्तों अभी मेरा करंट वॉलेट बैलेंस है 19 लाख। यहाँ पर दोस्तों मैंने पिछले चार पाँच दिन से हालांकि कुछ विड्रॉल नहीं लिया है, बाकी मैं रेगुलरली यहाँ पर विड्रॉल लेता हूँ और मैंने यहाँ पर बहुत अच्छी विनिंग कर रखी है, है ना। आप खुद देख लो यार इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में, इस, चलो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले देखो यार जिसने भी विजन इलेवन को डाउनलोड नहीं किया ना, एक बार डाउनलोड करना, आपका प्रॉफिट करवाएगा, ठीक है। इसकी डाउनलोड लिंक दोस्तों मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। अब दोस्तों बात करें विनिंग की, तो देखो यार आपको मैंने बताया कि जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है वो सोलह तारीख से स्टार्ट हो गया था और सोलह से लेकर दोस्तों चौबीस तारीख तक का अगर मैं आपको रिकॉर्ड बताऊँ तो टोटल आठ नौ दिन हुए हैं, जिसमें विजन इलेवन पे देखो इन्वेस्ट दस लाख के समथिंग किया है और विनिंग की है तीस लाख से भी ज़्यादा। तो आप खुद सोच लो यार आठ नौ दिन में तीस लाख से भी ज़्यादा की विनिंग कोई आम बात नहीं होती, बीस लाख से ज़्यादा का प्रॉफिट कोई आम बात नहीं होता। और ऐसा प्रॉफिट विजन इलेवन पे हो सकता है क्योंकि यहाँ पर दोस्तों आपकी एंट्री फीस कम लगती है, यहाँ पर आपको कंपटीशन कम मिलता है, यहाँ का यूजर इंटरफेस काफ़ी शानदार है और भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा फायदे हैं यहाँ पर, गिव अवेज वगैरह रेगुलर बेसिस पे होते हैं लाखों रुपए के, ठीक है। तो जिसने भी डाउनलोड नहीं किया विजन इलेवन, एक बार भाई की बात मानो, डाउनलोड करो, आपको फायदा होगा, आपको खुद पता लग जाएगा, ठीक है। इसकी डाउनलोड लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। मैं तो आज वापस यहाँ पर इन्वेस्ट करने वाला हूँ और आपको भी यही सजेस्ट करूंगा कि एक बार ये डाउनलोड करके देखो। अब बात करते हैं दोस्तों देखो टीम न्यूज़ के बारे में, तो देखो टीम न्यूज़ आपकी स्क्रीन के सामने है, ऐसी तो कोई दिक्कत नहीं है, दोनों टीम्स की तरफ से अपने पास जो भी न्यूज़ आ रही है मैं बता देता हूँ। दोस्तों टीम न्यूज़ की भी बात करेंगे यार, लेकिन उससे पहले देखो यार आपने हमारा इतना वीडियो देख लिया, मतलब डेफिनेटली आपको वीडियो पसंद आ रहा है और पसंद आ रहा हो तो यार भाई के वीडियो को एक लाइक जरूर करना, ठीक है। एक सेकंड लगेगा, जिस भी भाई ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो वो यार वीडियो को लाइक करके आगे बढ़ना। अब दोस्तों बात करते हैं देखो टीम न्यूज़ के बारे में, तो इंग्लैंड की जो टीम न्यूज़ है वो मैंने आपको देखो रीस टोपले वाले तो शायद पहले वाले वीडियो में बताई थी कि रीस टोपले इंजर्ड हो गए हैं, इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप से बाहर हो चुके हैं और उनको रिप्लेस किया टाइमल मिल्स ने, जो कि अभी खेल नहीं रहे, हालांकि स्कोर में इन्वॉल्व हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों देखो एक इंटरेस्टिंग चीज़ है, आपको मैंने शायद पहले भी बताया कि जो मार्क वुड है और क्रिस वोक्स हैं दोनों के दोनों इंजरी से वापस आ रहे हैं, इसीलिए इंग्लैंड की टीम क्या कर रही है कि उनको एक मैच खिलाती है, फिर उसके बाद अगले मैच में नहीं खिलाती है, फिर उससे अगले मैच में वापस खिलाती है, ठीक है। ऐसा इनका रूटीन चल रहा है पिछले एक डेढ़ महीने से। अब यार बात यह है कि मार्क वुड और क्रिस वोक्स पिछला वाला मैच खेले थे अफगानिस्तान के अगेंस्ट, हालांकि दोस्तों उसको तीन चार दिन हो गए हैं, लेकिन अब सवाल ये उठता है कि क्या इस मैच में मार्क वुड और क्रिस वोक्स खेलेंगे कि नहीं खेलेंगे। देखो मेरे को तो लगता है खेलेंगे, क्योंकि दोनों के दोनों यार खेलना जरूरी है ना, क्योंकि इंपॉर्टेंट बॉलर है, साथ साथ वर्ल्ड कप चल रहा है, कोई बायलैटरल सीरीज नहीं चल रही है, इसलिए मेरे को लगता है खेल सकते हैं। अगर फिर भी मान लो इंग्लैंड का दिमाग सनका और इन दोनों को नहीं खिलाते हैं तो फिर डेविड विले और क्रिस जॉर्डन आपको खेलते हुए दिख जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों देखो कोई भी इंजरी रिपोर्ट अभी तक है अपने पास इंग्लैंड की टीम की तरफ से आई नहीं है, और वही बात है यार देखो जब तक टॉस नहीं हो जाता तब तक अपने पास नई नई अपडेट आती रहती है, और कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट आएगी जो मुझे लगेगा यार आपको जितने में हेल्प कर सकती है वो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर ही दूंगा, ठीक है। तो एक बार वापस बोल रहा हूँ, टेलीग्राम चैनल आपको जरूर से ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिली जाएगी। ये रही दोस्तों आपकी स्क्रीन के सामने इंग्लैंड की एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन, और अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों इन्हीं ग्यारह खिलाड़ियों के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो दोस्तों सबसे पहले देखो यार अपने पास नाम आ जाता है जोस बटलर का, जिन्होंने इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आने से पहले अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के करियर में टोटल 97 मैच खेले थे, जिनमें उन्होंने चौबीस के समथिंग रन बनाए थे और 33.95 का बैटिंग एवरेज था। और इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में दोस्तों उन्होंने सिर्फ एक ही मैच खेला है, क्योंकि इंग्लैंड ने एक ही मैच खेला है, और उस मैच में दोस्तों ओनली अठारह रनों की पारी खेली थी, कोई बड़ी पारी नहीं खेल पाए थे। लेकिन दोस्तों जोस बटलर को यार हम सब जानते हैं, ये बंदा पावर हिट कर सकता है और बहुत अच्छी पावर हिट कर सकता है, तो डेफिनेटली अपनी टीम में रहने वाले हैं, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो एलेक्स हेल्स का ऑप्शन है, जिन्होंने सिक्सटी नाइन मैच खेले थे, अठारह सौ बासठ रन थे, ठीक है, थर्टी का बैटिंग एवरेज था और इन्होंने भी दोस्तों पिछले मैच में कोई खास पारी नहीं खेली थी, लेकिन यार ये भी एक अच्छे बैट्समैन है और अभी कुछ टाइम के बाद खेल रहे हैं, हालांकि मैं मानता हूँ, लेकिन पिछले एक डेढ़ महीने से इन्होंने रेगुलरली खेला है, अच्छी परफॉर्मेंस भी दी है, ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन में खेलने का इनको एक्सपीरियंस भी है क्योंकि बिग बैश लीग वगैरह खेली है इन्होंने, तो ध्यान रखना ये भी टीम के लिए इंपॉर्टेंट पिक है। उसके अलावा दोस्तों डेविड मिलान 51 मैच इन्होंने खेले हैं, ये इनका कुछ रिकॉर्ड है। पिछले मैच में इनकी भी पारी बड़ी नहीं आई थी, लेकिन ये भी एक अच्छे पावर हिटर है इनकी टीम के और इनको भी अपनी टीम में मैं रखने वाला हूँ, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों बेन स्टोक्स की मैं बात करूँ तो ये इनका कुछ रिकॉर्ड है। देखो यार बेन स्टोक्स को मैं अपनी टीम में नहीं रखता अगर ये बॉलिंग नहीं करते, क्योंकि बैटिंग से ये बिल्कुल भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहे हैं पिछले कुछ मैच से, मतलब कि जब से टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में इन्होंने वापस खेलना स्टार्ट किया है, इनको अठारह महीने का गैप दिया गया था, उसके बाद ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड इंटरनेशनल में आए और अब रेगुलरली अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं बैटिंग के साथ, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन में इन्हें स्विंग मिलती है और ये स्विंग के चलते बॉलिंग से अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं। पिछले मैच में ही दो विकेट लिए थे, तो सिर्फ बॉलिंग की वजह से हो सकता है मैं बेन, बेन स्टोक्स को अपनी टीम में रखूं, अदरवाइज आप अपनी टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो अगर आपको इनकी बॉलिंग पे भरोसा नहीं है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपने पास देखो ऑप्शन आ जाता है इनके एक पावर हिटर का, लियाम लिविंगस्टन का नाम है। 23 मैच इन्होंने अपने करियर में खेले थे, ये इनका कुछ रिकॉर्ड था। पिछले मैच में दोस्तों 29 नोट आउट की एक अच्छी पारी खेली थी और ये बंदा पावर हिट कर सकता है, ये बात आप भी जानते हो, ये मैं भी जानता हूँ। तो अगर आपको देखो हो सकता है मैं अपनी स्मॉल लीग की टीम में नहीं रखूँ, क्योंकि एक टीम से मैक्सिमम सात ही प्लेयर में रख सकूँ, रख सकता हूँ और सात प्लेयर में कौन से रखूंगा वो आपको आगे पता लग जाएगा। लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग वगैरह खेलते हो, ध्यान रखना लिविंगस्टन के सिलेक्शन परसेंट इस मैच में थोड़े कम रहने वाले हैं, तो आपके लिए बहुत अच्छे पिक है, ठीक है। उसके अलावा हैरी ब्रुक की अगर दोस्तों मैं बात करूँ तो ये इनका कुछ रिकॉर्ड है, इनके भी दोस्तों पिछले मैच में अच्छी पारी नहीं आई थी और इनके भी सिलेक्शन परसेंट इस मैच में काफी कम रहने वाले हैं, लेकिन ये भी एक पावर हिटर है, ये बात ध्यान रखना। तो मैं आपको सजेस्ट क्या करूंगा कि इंग्लैंड के टॉप ऑर्डर के दो तीन बैट्समैन को ड्रॉप कर देना अपनी ग्रैंड लीग की टीम में, ठीक है। स्मॉल लीग में ये वाला तूफानी काम नहीं करना, ग्रैंड लीग की कुछ टीम में आप इंग्लैंड के टॉप ऑर्डर के एक दो बैट्समैन को ड्रॉप कर देना और ब्रुक्स को और लिविंगस्टन को उठा लेना, ये अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, ध्यान रखना जस्ट इन केस इंग्लैंड का टॉप ऑर्डर फेल हो जाता है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अपने पास ऑप्शन आ जाता है मोइन अली का, जो कि यार बहुत ज़्यादा डाउन the order batting करते हैं। हालांकि दोस्तों बैटिंग अच्छी कर लेते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। पिछले मैच में आठ नोट आउट की पारी खेली थी, कोई बड़ी पारी नहीं थी, लेकिन हाँ रिसेंटली इन्होंने बैटिंग अच्छी की है। बस बात यह है कि यार बहुत ज़्यादा डाउन the order batting करने आते हैं, साथ ही साथ बॉलिंग ये रिसेंटली नहीं ले नहीं रहे हैं, तो मैं अपनी टीम में नहीं रखूंगा, ठीक है। उसके अलावा सैम करन अपनी टीम में रखना है, ज़्यादा बात नहीं करेंगे। ये बंदा यार ऑस्ट्रेलिया की कंडीशन में क्या ही बॉलिंग कर रहा है, रेगुलरली विकेट निकाल रहा है। पिछले मैच में पांच विकेट ले थे। उससे पहले दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की जो सीरीज हुई थी इंग्लैंड के अगेंस्ट, जो मैंने आपको बताया, उसमें भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस की थी। तो ध्यान रखना सैम करन आपकी टीम के लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। उसके अलावा दोस्तों बात करते हैं क्रिस वॉक्स की, जो कि हो सकता है इस मैच में नहीं खेलें, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली खेलेंगे, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। इन्होंने इस वर्ल्ड कप में आने से पहले बीस मैच में बाईस विकेट ले रखे थे और पिछले मैच में भी एक विकेट लिया था और साथ साथ बैटिंग भी कर सकते हैं, लेकिन बैटिंग आने के चांसेस बहुत कम है। आदिल रशीद दोस्तों इनका ये जो साल है वो पूरा खराब गया है, इन्होंने विकेट बहुत कम लिए हैं और इस मैच में भी डेफिनेटली स्पिनर को उतना ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा नहीं, क्योंकि पिच रिपोर्ट मैंने आपको बताई है, तो उस हिसाब से अपनी टीम में नहीं रखेंगे। और मार्क वुड अपनी टीम में रखना है, इसके बारे में ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे। इन्होंने भाई दो विकेट पिछले मैच में लिया, उससे पिछले में आप जाके देखोगे तीन विकेट, उससे पिछले में तीन विकेट, उससे पिछले में तीन विकेट, तो मतलब कि रेगुलरली भाई मार्क वुड अच्छी परफॉर्मेंस कर रहे हैं और इस पर्टिकुलर मैदान में जहां पर फास्ट बॉलर को सपोर्ट मिलता है वहां पर मार्क वुड आग लगा सकते हैं, ध्यान रखना। तो इनको भी अपनी टीम में रखना है। साथ ही साथ दोस्तों वाइस कैप्टन के अच्छे दोस्त बन जाते हैं मार्क वुड, ठीक है। तो ये तो बात हो गई है दोस्तों इंग्लैंड की टीम की। अब हम बात कर लेते हैं आयरलैंड की टीम की। तो सबसे पहले वही बात है, टीम न्यूज में आपको बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो दोस्तों को यार इनको एक जो मेन बैट्समैन है पॉल स्टिलिंग, आपको पता है कि इंग्लैंड में एक लीग होती है दी हंड्रेड करके, तो उसमें ये पार्ट लेते हैं, मतलब कि इंग्लिश तो बॉलर है ना, इंग्लैंड के जो बॉलर हैं उनके सामने इनको खेलने का एक्सपीरियंस है, तो ध्यान रखना उस एक्सपीरियंस के चलते ये अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं और पिछले एक दो मैच से इनकी अच्छी परफॉर्मेंस आ भी रही है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों एक जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो ये है कि पिछले मैच में जॉर्ज डोकरेल खेले थे और लेकिन साथ ही साथ वो कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव थे। आईसीसी ने दोस्तों ये रूल निकाला है कि अगर कोई भी प्लेयर कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है तो भी वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच में पार्ट ले सकता है। अब बात यह है कि इनको क्वारंटीन किया गया है, लेकिन हो सकता है इस मैच के लिए वापस बाहर निकाला जाए, क्योंकि आयरलैंड की जो टीम है ना वो अपनी प्लेइंग इलेवन में चेंजेस नहीं करते, अभी तक नहीं की है। और आयरलैंड के क्रिकेट बोर्ड ने ये साफ साफ बोला हुआ है कि हमारी जो प्लेइंग इलेवन खेलती है वो ही बेस्ट है, इसमें हम कोई भी चेंज नहीं करना चाहते। अब वो तो देखते हैं यार, इनके ऊपर कोई फाइनल अपडेट आई नहीं है कि भाई जॉर्ज डॉकरेल इस मैच में खेलेंगे कि नहीं, उनको आराम दिया जाएगा। और फाइनल अपडेट जैसे ही आएगी मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। और कोई भी अपडेट अपने पास आती है वो भी आपके साथ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा। जैसे कि मैंने आपको बताया जब तक टॉस नहीं होता तब तक आती रहती है। ये हो गई एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन आयरलैंड की टीम की। और अब बात कर लेते हैं दोस्तों इन्हीं ग्यारह प्लेयर के सारे रिकॉर्ड के बारे में। तो सबसे पहले तो दोस्तों देखो अपने पास नाम आ जाता है उन्हीं बैट्समैन का जिनकी हम बात कर रहे थे, पॉल स्टर्लिंग। जी हाँ, इन्होंने अपने दोस्तों टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के करियर में टोटल एक सौ चौदह मैच खेले थे इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में आने से पहले, ठीक है, जिसमें इन्होंने तीन हज़ार ग्यारह रन बनाए थे और ओनली बीस विकेट लिए थे, मतलब कि रेगुलरली बॉलिंग नहीं करते हैं। एक सौ चौदह मैच में ओनली बीस विकेट है, मतलब कि रेगुलरली बॉलिंग नहीं करते हैं, मतलब कि बॉलिंग से उम्मीद नहीं रखनी है। साथ साथ दोस्तों बैटिंग का ये जो एवरेज है वो आपकी स्क्रीन के सामने है। और इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सीजन में जो चार मैच खेले हैं, तीन मैच ग्रुप स्टेज के और एक मैच सुपर ट्वेल्व स्टेज का, उनमें इनकी जो परफॉर्मेंस है वो आपकी स्क्रीन के सामने। स्टार्टिंग के दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई, उसके बाद दो मैच में अच्छी परफॉर्मेंस आई है, इसी कोई दिक्कत नहीं है। सिक्सटी सिक्स not out की पारी भी आई है और थर्टी फोर की भी आई है। और जैसा कि मैंने आपको बताया ये खेलते हैं दी हंड्रेड वगैरह में तो अच्छी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इनको मैं अपनी टीम में रखने वाला हूँ, ठीक है। उसके अलावा एंडी बालबर्नी दोस्तों इन्होंने अभी तक सिर्फ एक ही मैच में अच्छी परफॉर्मेंस किया, थर्टी सेवन रन होगी। और यार इंग्लैंड के बॉलर्स के सामने हो सकता है उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करें, ठीक है। उसके अलावा Lorcan Tucker wicket keeper section से आपको देखने को मिल जाएंगे, ये इनकी कुछ परफॉर्मेंस है, एक ही मैच में इनकी भी अच्छी परफॉर्मेंस आई है, बाकी इनकी भी परफॉर्मेंस नीचे ही रह रही है। हैरी टेक्टर दोस्तों पिछले मैच में अच्छी फॉर्म में नजर आए थे, उससे पहले तीन मैच में से दो मैच में इनको बैटिंग करने का मौका मिला था, अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई थी, लेकिन पिछले मैच में फोर्टी फाइव रनों की पारी आई थी। दोस्तों मैं आपको बता दूं फोर्टी प्लस बॉल्स में इनकी ये पारी आई थी, मतलब कि बहुत स्लो खेले थे, लेकिन हाँ भाई खेले थे और धीरे धीरे यह बंदा अपनी फॉर्म पकड़ता है, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों कर्टिस कैम्फर की मैं बात करूँ तो ये इनके एक ऑलराउंडर हैं, लेकिन बात यह है कि इनकी भी परफॉर्मेंस आप देखोगे तो सिर्फ दो ही मैच में ठीक ठाक आई है, मतलब एक में तो काफ़ी अच्छी आई है, एक में ट्वेंटी सेवन रनों की पारी खेली थी और लास्ट के जो दो मैच है उनमें कोई भी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आई है। लास्ट के जो मैच है दोस्तों उसमें तो सिर्फ इनको एक ही ओवर दिया गया था और बैटिंग से इन्होंने सिर्फ दो ही रन बनाए थे। उससे पहले बैटिंग नहीं आई थी, बॉलिंग से एक भी विकेट नहीं लिया था। मतलब कि अभी एवरेज परफॉर्मेंस चल रही है, देख लेना अगर आपको सेफ खेलना हो तो कैम्फर को रख लेना, अदरवाइज अपनी टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा डोकरेल कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव है, ये इनका कुछ रिकॉर्ड है। और पिछले मैच में देखो कोई खास पारी आई नहीं थी, ओनली फोर्टीन रनों की पारी थी। इनका जो रिकॉर्ड है वो भी आपके स्क्रीन के सामने। बॉलिंग ये नॉर्मली करते नहीं है, मतलब नॉर्मली करते हैं, एक सौ पाँच मैच में एटी विकेट ले चुके हैं, लेकिन यार अभी नहीं मिल रही है इनको बॉलिंग, ठीक है। उसके अलावा गैरेथ डेलानी ये बॉलिंग कर रहे हैं, इसको कोई दिक्कत नहीं है। पिछले चार मैच आप देखोगे टोटल चार विकेट ले चुके हैं। हालांकि दोस्तों जो दो मैच है इनके विकेट लेस कहते हैं, बैटिंग से भी परफॉर्मेंस कर सकते हैं, लेकिन यार इंग्लैंड है ये, ठीक है, तो इंग्लैंड की बॉलिंग के सामने हो सकता है उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं आए इनकी बैटिंग से। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो अपने पास ऑप्शन आता है मार्क अडेयर का, जिन्होंने 51 मैच अपने करियर में खेले हैं, 378 रन बनाए हैं और 72 विकेट लिए हैं। मतलब कि बैटिंग से परफॉर्मेंस कर सकते हैं, इसको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यार बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा डाउन है। और साथ ही साथ यार देखो वही बात है कि इंग्लैंड के बॉलर समूह तो अच्छी परफॉर्मेंस करने नहीं देंगे, बॉलिंग से आप चाहे से उम्मीद लगा सकते हो। फिफ्टी मैच में सेवेंटी विकेट लिए हैं, ये इनका कुछ रिकॉर्ड है दोस्तों। पिछले दो मैच से हालांकि ये विकेट लेस जा रहे हैं, हालांकि अगर आप पूरे चार मैच मिलाओगे तो टोटल तीन विकेट इन्होंने जरूर लिए हैं, लेकिन पिछले दो मैच में उतनी अच्छी लय में नजर नहीं आए हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अपने पास ऑप्शन आ जाता है सिमी सिंह का, जो कि एक प्रॉपर ऑलराउंडर है, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वही बात है यार इनका भी बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा डाउन है। इनका जो रिकॉर्ड है दोस्तों बॉलिंग के साथ वो आप देख सकते हो, इन्होंने भी पिछले चार मैच में दो मैच विकेट नहीं लिए और दो मैच में टोटल तीन विकेट लिए हैं, ठीक है। उसके अलावा जोशुआ लिटिल, इनकी भी जो फॉर्म है वो डगमग चल रही है पिछले दो मैच से। और बेरी मक्कार्थी तो खैर इनके एक ऐसे बॉलर हैं जो कि ज़्यादा ठुकते हैं, ठीक है। इन्होंने एक ही विकेट लिया पिछले चार मैच में, तो बेरी मक्कार्थी को तो अपनी टीम में रखने की भूल भी नहीं करेंगे। सिमी सिंह को भी मैं अपनी टीम में नहीं रखूंगा, जोशुआ लिटिल को कंसिडर कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों पिछले दो मैच में इन्होंने भी विकेट नहीं लिए, तो पिछले दो मैच में मार्क अडेयर ने भी विकेट नहीं लिए। मतलब कि जो आयरलैंड की बॉलिंग है ना वो पिछले दो मैच से डगमग ही चल रही है, ये बात ध्यान रखना। लेकिन फिर भी यार किसी ना किसी को तो रखना पड़ेगा, तो फिर वो चिंता मत करो, मैं आपको आगे बताऊंगा कि किसको रखना है किसको नहीं रखना। बाकी दोस्तों देखो यार अभी तक इस वीडियो में मैंने आपको इस मैच से रिलेटेड बहुत सारी इन्फॉर्मेशन बता दी है। अब जनरली हम प्लेयर बैटल वगैरह देखते हैं, लेकिन इन दोनों टीम्स के बीच में तो कभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल हुआ ही नहीं है, तो प्लेयर बैटल एग्जिस्ट ही नहीं करते। अब आगे इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक टीम दिखाने वाला हूँ, लेकिन यार वही बात है, ये जो भी टीम मैं आपको दिखाने वाला हूँ ना ये अपनी फाइनल टीम नहीं होगी, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ दोस्तों एक डेमो टीम रहेगी, इसको कॉपी करके अपने कॉन्टेस्ट ज्वाइन मत कर लेना, आप अपना ही नुकसान करवा बैठोगे, ठीक है। अपनी जो फाइनल टीम होगी उसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना है, फाइनल अपडेट आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो उसके बाद टेलीग्राम चैनल के दोस्तों जो ज्वाइनिंग लिंक है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया। वीडियो खत्म करने के बाद आपको क्या करना है कि नीचे डिस्क्रिप्शन खोल लेना है या फिर कमेंट बॉक्स खोल लेना, वहां पर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, उस पर क्लिक करना और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना। बाकी दोस्तों अपनी जो डेमो टीम है वो आपकी स्क्रीन के सामने है, ये रही अपनी विजन इलेवन की टीम। दोस्तों मैं आपको एक बार वापस बोल रहा हूँ, विजन इलेवन आपको एक बार ट्राई जरूर करना, ट्राई करने के कोई पैसे नहीं है आपका। बहुत अच्छा है, जब ये एप्लीकेशन प्रॉफिट करवाएगा ना तब आप खुद आके बोलोगे भाई सही बात बोली थी आपने। तो इसके डाउनलोड लिंक दोस्तों आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। कंपटीशन बहुत कम मिलेगा, एंट्री फीस बहुत कम लगेगी, एक बार डाउनलोड करो, ट्राई करो, बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें अब इस टीम की, तो देखो यार विकेट कीपर सेक्शन से मैंने जोस बटलर को रखा है, फिर दोस्तों बैटिंग सेक्शन से एलेक्स हेल्स को मैंने रखा है, पॉल स्टर्लिंग मैंने रखा है, हैरी टेक्टर मैंने रखा है, डेविड मलान मैंने रखा है। दोस्तों आपको ये बात तो पता लगी गई होगी कि इस मैच में हम सेवन फोर का कॉम्बिनेशन बनाएंगे, यानी कि सात प्लेयर अपने इंग्लैंड के रहेंगे और चार प्लेयर आयरलैंड के रहेंगे। अब यार मैं तो चाहूँ तो ग्यारह प्लेयर इंग्लैंड के उठा लूँ, लेकिन रखने नहीं देते ना यार, सात प्लेयर ही रख सकते हैं अपन मैक्सिमम।
ऑलराउंडर सेक्शन से दोस्तों मैंने सैम करन को उठा लिया, बेन स्टोक्स को उठा लिया, कर्टिस कैम्फर को उठा लिया और बॉलिंग सेक्शन से मैंने जोशुआ लिटिल, क्रिस वोक्स और मार्क वुड को उठाया। आप चेंजेस क्या क्या कर सकते हो, देखो जोशुआ लिटिल की भी परफॉर्मेंस नहीं आई, कर्टिस कैम्फर की भी परफॉर्मेंस नहीं आई पिछले दो मैच से, पोल स्टर्लिंग और हैरी टेक्टर की परफॉर्मेंस आ रही है पिछले दो मैच से, तो इन दोनों को हम रख सकते हैं। जो इंग्लैंड के प्लेयर हैं उनमें आप क्या चेंजेस कर सकते हो कि आपके पास लियम लिविंगस्टन का ऑप्शन है जिनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, लेकिन यार टोटल सात प्लेयर ऑलरेडी हो चुके हैं तो मेरे को समझ नहीं आ रहा किसकी जगह करूँ। अगर करना ही है तो फिर बेन स्टोक्स को ड्रॉप करना पड़ेगा, जिसके लिए मैं अभी तैयार नहीं हूँ। और बाकी जब तक मैच स्टार्ट होता है तब तक अगर तैयार हो जाता हूँ तो फिर देखो वो Pitch Report वगैरह देख के मैं आपको अपडेट दे दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे कि हम किसे ड्रॉप करें किसे नहीं करें। बाकी दोस्तों आयरलैंड की टीम में आप क्या चेंजेस कर सकते हो, कर्टिस कैम्फर को ड्रॉप करके आप डेलानी को ट्राई कर सकते हो या फिर जोशुआ लिटिल को ड्रॉप करके आप मार्क अडेर वगैरह को ट्राई कर सकते हो, और तो ज़्यादा चेंजेस करने नहीं पड़ेंगे, ठीक है। बाकी दोस्तों अपनी टीम में यार जो भी चेंजेस होंगे वो तो खैर मैं आपके साथ टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर ही दूंगा, उसकी चिंता मत करो। बात करते हैं दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन की ग्यारह प्लेयर में, लेकिन उससे पहले देखो यार अपना जो वीडियो है वो ऑलमोस्ट खत्म ही हो गया, तो जिस भी भाई ने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो वो यार जाने से पहले वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, ठीक है। और साथ ही साथ यार सब्सक्राइब करो क्योंकि आपका बहुत अच्छा प्रॉफिट करवा सकता है ये चैनल, वो भी एकदम फ्री में, बहुत अच्छे मैच आ रहे हैं, अभी तक करवाता आया है, आगे भी करवाएगा, ठीक है। खैर बात करें दोस्तों कैप्टन और वाइस कैप्टन के ग्यारह प्लेयर में, तो जोस बटलर एक अच्छी चॉइस है, सैम करन एक अच्छी चॉइस है और मार्क वुड एक अच्छी चॉइस है, ठीक है, डेविड मलान एक अच्छी चॉइस है। तो ये दोस्तों आपके लिए सीवीसी के चॉइस हो जाते हैं। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइसेस में भी कोई चेंजेस होंगे तो वो भी मैं आपके साथ टॉस के बाद अपने टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, Vision11 आप डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।